Hello everyone, welcome to my channel jiwan ke rang Nidhi ke sang। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो गंगा दशहरा के बारे में होने वाला है। गंगा दशहरा कब है, गंगा दशहरा के का क्या महत्व है, इस दिन आपको कैसे पूजा करनी है, इस दिन क्या दान करना है, तो पूरी आपको इसमें पूरी जानकारी मिलेगी और आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आप सभी जानते हैं कि जेठ पक्ष मतलब जेठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को गंगा दशहरा मनाया जाता है। तो इस साल गंगा दशहरा पड़ रहा है तीस मई को। और गंगा जी के ये गंगा दशहरा का दिन आप सभी जानते हैं कि गंगा जी के पृथ्वी पर अवतरण का दिवस है और गंगा नदी को मोक्षदायिनी के रूप में पूजा जाता है। तो कहा जाता है कि गंगा नदी में स्नान करने से और विशेषकर गंगा दशहरा के दिन गंगा नदी में स्नान करने से आपके सभी पाँच पापों का नाश होता है और जीवन में जो भी बाधाएँ आ रही हैं वो समस्याएँ आपकी दूर हो जाती हैं। तो अगर आप गंगा नदी पर जाकर स्नान करते हैं तो उसका अलग महत्व है, आप वहाँ पर पूजा कर सकते हैं। और नहीं जा पा रहे हैं तो आप घर पर पूजा कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। तो क्या आपको सामग्री चाहिए रहेगी? आपको चाहिए रहेगा गंगा जल मिश्रित जल, कच्चा दूध, फल, फूल और इस दिन दस चीज़ों का बहुत अधिक महत्व है। तो आप जो भी चीज़ें माँ गंगा को अर्पित करेंगे वो दस संख्या में होनी चाहिए। जैसे श्रृंगार हो गया, फल हो गया, फूल हो गया, हल्दी रोली कुमकुम और दीपदान भी आप मिट्टी का कर सकते हैं, आटे के दिए का कर सकते हैं, वो भी दस करेंगे। एक परात ले लेंगे जिसमें हम माँ गंगा का स्वरूप को आ, मतलब माँ गंगा का आह्वान करेंगे। इस दिन आपको करना क्या है, अगर आप आप गंगा नदी तक पहुँच पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पहुँच पा रहे हैं, आपके घर के आसपास कोई बहता पानी है, मतलब तालाब है, नदी है, आप उसमें स्नान कर सकते हैं। नहीं तो घर के जो जल है, घर के पानी, घर के मतलब घर में ही आप स्नान कर सकते हैं नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर। उसके बाद आपको सूर्य को अर्घ देना है। आप अगर गंगा जल में पहुंच मतलब गंगा जी में पहुंचकर सूर्य को अर्घ दे रहे हैं, उसका बहुत अधिक महत्व नहीं हो पा रहा है तो सूर्य को अर्घ देने वाले जल में आप थोड़ा सा गंगा जल मिला सकते हैं। और घर में पूजा कैसे करनी है आपको, इस तरह से जैसे मैंने आपको वीडियो में आपने देखा होगा कि थोड़ा सा आपने चौक बनाकर थोड़ा सा उसमें आप अनाज का ढेर रखकर चौकी बिछाकर आप इस तरह से चौकी लगा लेंगे और थोड़ा सा चावल या फूल डालकर आपको स्थान देना है। और ये जैसे कि शिव, इस दिन शिवलिंग का की पूजा करने का बहुत अधिक महत्व है। अगर आपके पास शिवलिंग है तो आप शिवलिंग का अभिषेक करें, नहीं है तो फिर आप शिव जी की पूजा कर सकते हैं। तो शिव जी की मेरे पास जैसे फ़ोटो थी तो आप फ़ोटो की पूजा इस तरह से कर सकते हैं कि मैंने गंगा जल मिश्रित जल से फ़ोटो में तीन बार आचमन किया और आचमन के बाद श्री मतलब भोले भंडारी को मैंने चंद चंदन का तिलक कर रही हूँ क्योंकि बाकी कोई चीज़ उनको अर्पित नहीं की जाती है। और इस तरह से भगवान भोलेनाथ को जो भी चीज़ें पसंद है, जैसे बेलपत्र है, अकौआ है, शमी का शमी के पत्ते हैं, आपको अगर मिल जाएँ तो आप उन पर अर्पित कर सकते हैं। यहाँ मुझे पुष्प मिल पाए तो मैं केवल फूल अर्पित कर रही हूँ, आप जनेऊ अर्पित कर सकते हैं। और उसके बाद आप जो भी फल हैं आपके पास, आप वो फल अर्पित करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको भगवान शिव को फल अर्पित किए हैं और कोई आपने इस दिन पकवान घरों में बनाए जाते हैं तो जो भी नैवेद्य आपने घर में बनाया है, आप वो उन्हें अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हल्दी, रोली, कुमकुम ये फूल में लगाकर इस तरह से दीपक का पूजन आप बहुत ही सरल तरीके से कर सकते हैं। और उसके बाद हमें माँ गंगा का आह्वान करना होता है। यानी आह्वान मतलब क्या कि माँ गंगा को आप ये मन में प्रार्थना करें कि हे माँ गंगा, इस पात्र में मैं आपके स्वरूप को मानकर पूजा कर रही हूँ तो आप अपनी कृपा बनाएँ। इस तरह से मन में बोलकर फिर आप पूजा की शुरुआत करेंगे। अगर आप गंगा नदी पर स्नान करने जाते हैं तो आपने देखा होगा कच्चा दूध वहाँ मिलता है। और तो इसी तरह से आपने जो परात में कृत्रिम गंगा बनाई है तो आप उसमें भी कच्चा दूध अर्पित करेंगे, हल्दी रोली कुमकुम अर्पित करेंगे। और इस दिन अगर आपको तिल के, तिल मिल जाए तो आप तिल भी ज़रूर उसमें अर्पित करेंगे, काले या सफ़ेद दोनों तरह के तिल आप अर्पित करेंगे। उसके बाद फूल अर्पित करेंगे और गंगा मैया को सुहाग का सामान अर्पित करना होता है। जैसे यहाँ पर मैं चुनरी उड़ा रही हूँ, आप अगर गंगा नदी पर जाएंगे तो आप नारियल वहाँ पर बिकते रहते हैं, तो आप नारियल में चुन्नी लपेट कर आप गंगा जी में अर्पित कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने माँ गंगा को सुहाग सामान अर्पित किया है। और ये सुहाग सामग्री आप, क्योंकि दशहरा में दान कर बहुत अधिक महत्व है, तो आप ये सामग्री किसी ब्राह्मण की पत्नी को दे सकते हैं। उसके बाद आप फल अर्पित करेंगे, कोई मिठाई आपने नैवेद्य बनाया है तो आप वो अर्पित करेंगे। और इसके बाद दस दीपों का दान करना है। और दस दीपक आप मिट्टी के या आटे के बना सकते हैं। और इसके आ, इस दिन शिव पूजन का भी बहुत अधिक महत्व है, तो आप हो सके तो शिवलिंग का अभिषेक करें और शिव जी की आरती करेंगे, माँ गंगा के मंत्रों का जाप करेंगे जब आप पूजा कर रहे हों। और इसके बाद गंगा आरती करेंगे और आप इस तरह से घर पर सरल तरीके से गंगा जी की पूजा कर सकते हैं गंगा दशहरा के दिन। उसके बाद पूजा करने के बाद आप दान कर सकते हैं। गंगा दशहरा के दिन दस चीज़ों का बहुत अधिक महत्व है। तो आ, कहा जाता है गंगा दशहरा के दिन आप सफ़ेद वस्तु जैसे दूध, चावल, मिष्ठान और नमक इत्यादि का आप किसी ज़रूरतमंद को दान करते हैं तो आपको इसका बहुत अधिक लाभ होता है, क्योंकि दशहरा के दिन आ, कहा जाता है कि दस पापों का नाश होता है और साथ ही साथ आपके जो भी पुण्य हैं वो भी बढ़ते हैं। तो ये थी जानकारी। Thank you.